हलो एबरीवन वेलकम बेक टो माझे चैनल आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे कैपसूल साइज को चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं Capsule Size Capsules have different sizes and their selection for manufacturing depends on following parameters जैसे कि आप सभी जानते हो जो capsules रहते हो different sizes में available होते है और उनकी selection जो की जाती है manufacturing के लिए उसके लिए कुछ factors आपके या फिर कुछ parameters responsible होते है जैसे कौन से parameters है जिनके बात करते हैं इंटेंडियर डोजिस के बात करते हैं इसके बात करोगे जो भी आपका फिलर मेटीरियल रहेगा उसकी डेंसिटी के बेसिस पर आप कैपसुल साइस को स्लेक्ट करते हो विए इसपी के डिनसिटी कालेर काले साइस करते है इसमें डिनसिटी असके बेसिपत है और अगर अगर आप एंटेरिक्ट टैप कैप्सुल बनाना चाहते हो तो नेक्सिमम लेंथ डाइमेंटर और इर नीम healthy और पाथ्ट या प्ला साइथ जाइक को सलेक्ट करते हैं में हृं स्गोस руки भी हम राता है तो next देखते है capsule size chart किस तरह से रहता है तो देखिए यह है capsule size chart ओके इसमें आप देख सकते हो कौन से different type के capsules के size से रखे हैं ठीक है यह capsules के sizes है उसके next है जो यह powder filling capacity रहेगी capsules के अंदर जो कि एमची में रहेगी और next देखते हो आप इसमें जो empty capsule shells रहेंगे उनका weight रहेगा जिस पर आपकी standard deviation apply होगी plus minus 10% कि रहेगी क्योंकि यहां पर जो हमारे पर जो भी shells का weight रहेगा वह less than 300 mg रहेगा 300 mg जिन capsule का weight रहता है उन पर जो standard deviation apply होती है वो plus minus 10% कि रहती है ठीक है तो यह देख सकते हो आप इसमें जो capsule sizes रहे है 000 to 5 तक यह जो sizes रहे है ठीक है हम इन sizes को देखते हैं और देखते हैं इसमें कितने powder filling capacity रहती है और क्या इसके empty capsule shell का weight रहता है सबसे बात करते हैं जो 000 size रहता है आपका capsules का उसमें जो powder capacity रहेगी light capacity रहेगी जो वो रहेगी आपकी 615 mg और typical filling capacity उसके जो रहेगी वो रहेगी 9 960 mg और heavy filling capacity रहेगी जो रहेगी जो इसकी वो है 1370 mg और आपका जो size 000 capsule रहता है उसका empty capsule का weight रहता है 163 mg और plus minus 10% की standard deviation और next वाद करते हैं जो आपका 0000 size capsule रहता है उसके जो light powder filling capacity रहेगी वो रहेगी 430 mg और उसमें जो typical capacity रहेगी वो रहेगी जो रहेगी जो रहेगी जो रहेगी 665 mg और हैविक फिलिंग कपैस्टी जो रहेगी वह 950 mg रहेगी और इसमें जो एम्टी कैपसूल शेल का वेट रहेगा वह रहेगा 118 mg प्लस मैंस आपका 10% और नेक्स तम बात करते हैं कैपसूल साइज 0 की तो कैपसूल साइज 0 जो रहेगा उसमें जो लाइट पाउ चाहिए 475 mg और हैविक कैपस्टी रहेगी 680 mg और इसमें जो एम्टी कैपसूल शेल का वेट रहेगा 96 mg और नेक्स तम बात करते हैं कैपसूल साइज 1 की तो आपकी लाइट पाउलिंग कैपस्टी रहेगी 225 mg और आपकी जो टिपिकल कके पैस्टी रहेगी 350 mg और कापसूल चल बेट रहेगा वो रहेगा 76 mg प्लस मैंस 10 परसंट और नेक्स तम बात करते हैं साइज 2 कैपसूल के साइज 2 कैपसूल में जो आपकी लाइट फिलिंग कपैस्टी रहेगी वो रहेगी आपकी 165 mg और टिपिकल पॉडर फिलिंग कपैस्टी जो रहेगी 260 mg और हैव पॉड़ फ्राइट रहेगी दुटर वो रहेगी आपकी 135 mg टिपिकल केसित ूमाइट वो रहेगी 210 mg और हवी मादध पैस्टी त homog 목ण पॉडर वोड़ फिलिंग कपैस्टी और हैगी 300 mg रहेगी और और टिपिकल रहेगी 145 mg और हैवी रहेगी 210 mg और इसमें जो एम्टी कैपसूल चाल का वेट रहेगा वो रहेगा 38 mg प्लस मैंस 10% और next बात करते हैं जो आपका कैपसूल साइज 5 है उसमें जो आपकी पड़र फिलिंग कैपसिटी रहेगी 60 mg और टिपिकल रहेगी 90 mg और ऺहेगी 130 mg और इसमें जो एम्टी कैपसूल साइल का वेट रहेगा 28 mg और इसमें जो आपका वीडियो आपको वीडियो अच्छे लगए हो अच्छे लगए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिगा लाइक किजिगा और हो सके तो शेयर किजिगा थैंक यू